अस्सलाम वालेकुम guys and welcome back to another lecture on Flask web app development. आज हम इमेज जनरेशन app बनाने वाले हैं यूजिंग flask, और जो चीज़ हम इमेज जनरेशन के लिए यूज़ करेंगे वो है latest model of openai called dall E 3। DALL-E 3 के थ्रू हम यूज़ करके डिफरेंट किस्म की इमेजेस को जनरेट करेंगे एंड then कोशिश करेंगे उन्हें डाउनलोड करने के भी। तैयार हैं तो चलें स्टार्ट करते हैं। इस एक वीडियो के लिए आपको openai chat G P T जिसका एक, अ, मॉडल है उनकी api की चाहिए होगी, ठीक है। और ज़ाहिर बात है api की के लिए आपको थोड़ा बहुत इन्वेस्ट करना पड़ता है, वो कितने तीन से पाँच डॉलर या दस डॉलर आपके लिए ख़त्म नहीं होते, तो वो api की को हम यूज़ करेंगे। ऑन the other side अगर आप चैट जीपीटी प्लस लेना चाहते हैं then contact us at info at codanics dot com. But start करते हैं, स्क्रीन आपके सामने लेके आता हूँ। app जो है वो DALL-E 3 image generation app है। यहाँ पे मैं zero three underscore image generation app लिखता हूँ और यहाँ पे इस फोल्डर के अंदर हम इमेज जनरेशन app बनाने वाले हैं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ app डॉट पाई। इसके अंदर हम अब पूरा, पूरे का पूरा अपना कोड रखेंगे और फिर हम यहीं पे टेम्पलेट्स का एक फोल्डर बनाते हैं because we need templates का फोल्डर, और टेम्पलेट्स के फोल्डर के अंदर हम अपनी index dot H T M L बनाएंगे, index dot H T M L. तो ये हमारे पास इस तरीके से फोल्डर स्ट्रक्चर होती है किसी भी app की। तो आज के कोड के अंदर जो बेसिक हम काम करने वाले हैं वो कुछ इस तरीके से है। पहले हम app डॉट पाई का जो कोड है उसे एक दफ़ा देख लेते हैं। मैं यहाँ पे अपना कोड पेस्ट करता हूँ ताकि आपको ईजी से दिखा सकूँ। ये जनाबे वाला हमारा कोड है और नहीं, ये मैंने गलत जगह पे पेस्ट कर दिया, इसको एक्स करता हूँ। app डॉट पाई के अंदर इसे पेस्ट करना था। This is our code. हमने क्या करना है, फ्रॉम flask, हमने flask से render template, request, redirect, U R L for and openai वगैरह इंपोर्ट कर लेनी है अपने एनवायरनमेंट के अंदर। और हमारे पास flask के अलावा कुछ भी इंस्टॉल नहीं है, so we have to install openai. उसके लिए हम अपने टर्मिनल साहब को बुलाते हैं कि भाई जी आओ साढ़े ना काम कराओ। तो यहाँ पे इसको मैं टर्मिनल को ऑन करता हूँ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ पिप इंस्टॉल openai और इसको इंस्टॉल करने के लिए आपको पता है कि थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है। Meanwhile it's being installed, मैं आपको तरीकाकार बता देता हूँ हमने क्या करना है। मेरे ख्याल से हमें पिप इंस्टॉल रिक्वेस्ट्स भी करना पड़ना है, तो मैं रिक्वेस्ट्स, रिक्वेस्ट्स इसको भी इंस्टॉल कर लेता हूँ and sometimes we need this one as well. तो ये दो जो हमारे लिए लाइब्रेरीज हैं ये इस लेक्चर के लिए इंपॉर्टेंट है। इसको मैं नीचे ले जाता हूँ। And now what you have to do, we have to actually look into it. मैंने यहाँ पे अपना जो flask का जो app है वहाँ से स्टार्ट किया। यहाँ पे हमने app is equal to Flask और अंडरस्कोर अंडरस्कोर नेम कर लिया। यहाँ पे हम अपनी openai की टेस्टिंग, अ, जो हमारे पास api की है वो देंगे। तो मेरे पास ये api की जो यहाँ पे मैंने दी है या जो यहाँ पे मैं api की रखूँगा ये आपके लिए नहीं चलेगी। api आप यहाँ से जनरेट कर सकते हैं, जैसे मैंने अभी क्लिक किया यहाँ पे api पे, यहाँ पे मैं जनरेट का क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ dall e 3 टेस्ट। इसकी मैंने api की बनाई, क्रिएट करता हूँ इसे, openai की वेबसाइट पे जाके कॉपी कर ली मैंने, वो वाली api की यहाँ पे पेस्ट कर दी, ठीक है। यहाँ पे पेस्ट करने के बाद हम, हम क्या करेंगे, एक फंक्शन लिखेंगे जो dall e 3 को यूज़ करते हुए हमें इमेज बना के देगा। सो फॉर एग्जांपल हम जनरेट इमेज का फंक्शन लिखते हैं जिसके अंदर आप प्रॉम्प्ट देंगे और वो प्रॉम्प्ट dall e 3 के मॉडल को यूज़ करके 1024 बाई 1024 की एच डी क्वालिटी आपको इमेज देगा। क्वालिटी हमने स्टैंडर्ड रखी हुई है, number of image is equal to 1 रखे हुए हैं। हम क्या करेंगे, basically client dot images dot generate करेंगे और यहाँ पे क्लाइंट का मतलब ये है कि openai की api की को यूज़ करके ये काम होगा। api क्या होती है, क्यों यूज़ होती है, इसके बारे में हमारे codanics के वेबसाइट पे आप जाके api codanics लिखेंगे तो आपको सारी समझ आ जाएगी। अब यहाँ पे चेक करें कि हमारे पास हमने क्या किया है, हम यहाँ पे राउट करते हैं और डिफरेंट मेथड्स के थ्रू राउट कर रहे हैं अपनी app को। इसमें गेट एंड पोस्ट है, यानी कि एक रिक्वेस्ट हम करेंगे, सेकंड हम उसको पोस्ट भी करेंगे। सो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, डिफाइन कर रहे हैं अपने इंडेक्स को। इंडेक्स क्या है बेसिकली, अगर रिक्वेस्ट मेथड पोस्ट हुआ तो प्रॉम्प्ट क्या करना है, request dot form dot get prompt ले लेना है, ठीक है। और इफ प्रॉम्प्ट, अगर वो प्रॉम्प्ट आता है हमारे पास, इमेज यूआरएल है, जनरेट इमेज प्रॉम्प्ट, ठीक है। इफ इमेज यूआरएल हमारे पास है तो रिटर्न रेंडर टेम्पलेट, मतलब ये कि हम स्टेप बाय स्टेप जा रहे हैं कि अगर हमारे पास कोई बंदा पोस्ट सेलेक्ट करता है तो हम प्रॉम्प्ट को यूज़ करेंगे, उससे इमेज बनाएंगे और इस इमेज को एक यूआरएल के थ्रू हम यहाँ पे ले आएंगे और उस यूआरएल को हम index dot H T M L जो हम फाइल यहाँ पे बनाएंगे इसके अंदर उसे पेस्ट करने वाले हैं। एंड then else, अगर वो हमारे पास, अ, पोस्ट नहीं होता, गेट होता है, तो हम क्या करेंगे, basically fail to generate image कर देंगे एंड प्लीज़ ट्राई अगेन। इसका मतलब ये हुआ कि अगर पोस्ट नहीं करता, कोई इंटर नहीं करता, तो हम यहाँ पे हमारे पास एरर आ जाएगी। सो, हम क्या करेंगे, देन उसको रिटर्न कर देंगे जो हमारे पास एरर आएगी या हमारे पास दूसरी कंडीशन पूरी होती है। तो दो कंडीशंस हमने यहाँ बनाई और ये app हमारी यहाँ पे फाइनल हो चुकी है। And then we can actually run this app like, uh, save this app like this. अब index dot H T M L के अंदर आते हैं। Index dot H T M L के अंदर को मैं हार्ड कोर coding नहीं करने वाला, इट्स अप टू यू, आपने जितना सुथरा इसको बनाना यू कैन, uh, मेक दैट। लेकिन मेरे लिए ये कुछ इस तरीके से dall e 3 इमेज जनरेटर बनेगी। यहाँ पे आप प्रॉम्प्ट लिखेंगे, जनरेट इमेज पे क्लिक करेंगे एंड देन वो इमेज जनरेट हो जाएगी। क्योंकि इसका बैक एंड का कोड अभी लिंक नहीं है तो कुछ इस तरीके से हमें नजर आ रही है। Same was happening in our previous template. अगर आप टेम्पलेट पे जाएं, index dot H T M L पे जाएं, यहाँ पे क्लिक करें तो आपको इस तरीके से अपना एच टी एम एल की विंडो नज़र आ जाती है। So usually H T M L preview की आप एक एक्सटेंशन करते हैं जिसके थ्रू आपको सारा कुछ व्यू कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ H T M L preview का।
तो H T M L preview. So आप डिफरेंट किस्म की एक्सटेंशन करते हैं, मैंने ये वाली की हुई है which is fine for me क्योंकि मैंने इसको, अ, यूज़ करना होता है to view my H T M L files. Okay, so हमारे पास index dot H T M L में क्या है जी, हमारे पास डिफरेंट किस्म के टैग्स हैं। लैंग्वेज हमने बताई हुई है कि किस लैंग्वेज में हमने सारे काम करने हैं। dall e 3 इमेज जनरेटर, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ app बाय codanics, तो ये वहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। और टेक्स्ट आपको क्या चाहिए, आपने बेसिकली यहाँ पे बताया है कि एच वन टैग के अंदर आपके पास ये वाली चीज़ आएगी, ये टाइटल है आपका, तो मैं सिंपली इसी को ही पेस्ट करके यहाँ पे एच वन टैग यानी कि पहली हेडिंग में पेस्ट कर देता हूँ। एंड then अगर फॉर्म मेथड पोस्ट होगा तो input type is equal to text है, नेम प्रॉम्प्ट है, place holder enter for a prompt for DALL-E 3, ये हम रिक्वायर्ड लिख देंगे। एंड then generate image का यहाँ पे बटन आ जाएगा। सो इनपुट टाइप का मतलब ये है कि आपके पास इनपुट आ जाएगी, आप यूजर से इनपुट लेंगे और बटन आपके पास आएगा which will run your generate image thing. और होता क्या है ये basically if you have that image U R L, तो आपके पास कुछ इस तरीके से सोर्स आ जाएगा उस इमेज यू आर एल का और आल्ट जनरेटेड इमेज आ जाएगी, स्टाइल आ जाएगा उसका, मैक्सिमम हाइट विड्थ आ जाएगी and so on and so forth. तो ये एच टी एम एल की coding है, ये बेसिकली बहुत आसान है, आप इसको सीख सकते हैं विया चैट जी पी टी। मैं इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करवाने वाला इस वक्त। ओके, तो यहाँ से हम टर्मिनल ओपन करते हैं, आप यहाँ से भी टर्मिनल ओपन कर सकते हैं। तो मैंने इस टर्मिनल को ओपन किया, यहाँ पे मैं python यहाँ पे लिखता हूँ zero three image generation app slash app dot py, मैं इसको रन करता हूँ python के थ्रू, तो ये मेरे पास कुछ इस तरीके से रन होगी। मैं इसको यहाँ पे क्लिक करके ले आता हूँ, तो ये मेरे पास खास तौर पे एक इमेज जनरेशन app जो है वो इस तरीके से बन गया है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे प्रॉम्प्ट लिखूंगा, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ prompt, uh, generate an image of a beard guy having man bun wearing glasses looking like Doctor Muhammad Ammar Tufail, brown color, 6 feet height, teaching coding class at Codanics. तो मैंने ये जो प्रॉम्प्ट लिखा है जानबूझ के मैंने ऐसा लिखा है जस्ट टू सी कि हमारे पास किस तरीके से चलता है। मैं जनरेट इमेज पे क्लिक करता हूँ, जनरेट इमेज पे क्लिक करने के बाद it will work in a bit और आपकी api की और बाकी चीज़ें काम कर रही हैं। अगर आपको अंदाज़ा नहीं है किस तरीके से काम चल रहा है so you can look here. तो अगर यहाँ पे कोई एरर आती है इसका मतलब नथिंग इज़ वर्किंग फाइन। अगर यहाँ पे आपका पोस्ट आ गया, H T T P request आ गई, इसका मतलब है एवरीथिंग इज़ वर्किंग फाइन।
So now you can have a look कि हमारे पास ये इस तरीके से इमेज जो है वो बन के आ चुकी है। सो here you go, आपके पास ये इमेज मौजूद है। आप क्या कर सकते हैं, इस इमेज को डाउनलोड कर सकते हैं। मैं डाउनलोड पे क्लिक करता हूँ और ये मेरे पास the, the, the request URL was not found on the server. If you enter the URL manually, please check your spelling and try again. So there is one error in the app which we can resolve later on, लेकिन डाउनलोड इमेज जो है वो बेसिकली हमारे पास इस तरीके से रन कर सकती है। अब मसला कहाँ पे आ सकता है? मसला यहाँ पे आ सकता है कि ये जो हमारे पास प्रॉम्प्ट है ये बेसिकली रिक्वेस्टेड मेथड के थ्रू हमारे पास ये चीज़ें तो लेके आ रहा है, but on the other side we didn't add any functionality to download the image. हमने क्या किया है, हम यहाँ पे सिर्फ एक बटन दे रहे हैं कि डाउनलोड इमेज जो है वो हमारे पास आ जाए, बट हमारे पास डाउनलोड इमेज जो है वो बेसिकली इमेज यूआरएल से आनी चाहिए और इमेज यूआरएल हमारे पास डाउनलोड करके नहीं दे रहा। So we have to resolve that error, but for now I would suggest कि आप राइट क्लिक करके भी इसे यहाँ से सेव इमेज एज कर लेंगे तो आपके पास इसकी क्वालिटी अच्छी खासी ही आएगी। For example if I save this image in document, Flask tutorials, image generation app, and यहाँ पे मैं लिखता हूँ जनरेटेड इमेज, सेव करता हूँ, you can see कि हमारे पास तीन एम बी की ये इमेज जनरेट होके यहाँ पे आ चुकी है। So this is how you can also save the image. और ये हमारे पास इमेज कुछ इस तरीके से इसी के अंदर मैं फोल्डर के अंदर रख देता हूँ ताकि ये आपको आसानी से मिल जाए। यहाँ तक आपने देखा कि dall e 3 के थ्रू आप कितनी ईजीली एक app बना सकते हैं which can generate image, but it works at a cost. DALL-E 3 की api आपको परचेज करनी पड़ती है and then you can work on it. और इसी के साथ आज की इस app के ट्यूटोरियल को मैं फिनिश करता हूँ। अपना ख्याल रखें, नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मिलते हैं। ये कोड सारे के सारे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने लिंक दिया, वहाँ पे आप देख सकते हैं। आई बटन में जाके आप पूरी की पूरी प्लेलिस्ट भी देख सकते हैं जिसका डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया। एक काम ज़रूर कर दें, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिया करें, इससे आपका भी फ़ायदा है, हमारा भी फ़ायदा है। और हमारी वेबसाइट codanics डॉट कॉम को देखना मत भूलिएगा। अपना ख्याल रखें, तो हमें याद रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जहाँ पे और भी अच्छी ऐप्स बनाने वाले हैं। टेक केयर एंड अल्लाह निगहबान। अस्सलाम वालेकुम।